सब्सक्राइब कीजिए SAVVY SHARE ACADEMY को और प्रेस कीजिए bell icon for more updates.
दोस्तों, आपको मैं फिर से एक ध्यान में बात पहले कहना चाहूँगा कि आईपीओ का जो भी इशू आने वाला रहता है या उससे संबंधित आईपीओ से संबंधित जो भी मैं बनाऊंगा वो ऑडियो ही बनाऊंगा। ये पहले भी मैंने डिक्लेयर कर दिया है, क्योंकि कुछ लोग नए सब्सक्राइबर हैं वो सोच रहे होंगे कि आज ये क्या हो गया, आ, वीडियो से ऑडियो कैसे हो रहा है। तो जो भी आईपीओ के केसेस में दोस्तों मैं हमेशा ऑडियो में ही बनाता रहूँगा, ये आपके नॉलेज के लिए फिर से बता दूँ। और ये जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ दोस्तों आईपीओ, वो है SHYAM METALICS and energy limited. हाँ दोस्तों, ये आईपीओ आने वाला है और पहले मैं आपको SHYAM METSLICS से संबंधित कुछ बातें पहले बताऊंगा आपको, फिर इसका क्या विषय है फिर आगे कहता हूँ। SHYAM METALICS and energy limited जो है ये इनकॉर्पोरेट हुआ था 2002 में और ये कंपनी इन हिंदुस्तान का एक वेल लीडिंग कंपनी है जो मेटल प्रोड्यूसर के इंटीग्रेटेड मेटल प्रोड्यूसर में आज भी ये अग्रसर है इन सभी कार्यों में। असली में इनका जो प्रोडक्शन है लॉन्ग स्टील प्रोडक्ट्स में, जैसे आयरन पैलेट्स हैं, स्पॉन्ज आयरन है, स्टील, और ये सबसे रिलेटेड ये सब कार्य करते रहते हैं। तो इनका कार्य विषय काफ़ी प्रगतिशील रूप की ओर है और ख़ास करके इनका मेन जो उद्देश्य है, और ख़ास करके मैं इनका उद्देश्य तो कहूँगा ही, पहले इसका स्ट्रेंथ की बात कह दें। ये इंटीग्रेटेड मेटल प्रोड्यूसर जो इंडिया में है, इनका लोकेटेड मैन्युफैक्चरिंग प्लांट भी बहुत ज़ोरदार और मजबूत लेवल पर है। डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट पोर्टफोलियो भी है इनका और स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल परफॉर्मेंस भी काफ़ी सही चल रहा है कंपनी का जहाँ तक संबंध है। हाँ, इसी के साथ साथ यहाँ पर इनका ऑब्जेक्ट ऑफ द इश्यू क्या है, इनका बेसिक ऑब्जेक्टिव ये है दोस्तों कि ये रीपेमेंट ऑफ जो भी इनका सब्सिडरी कंपनी है उसको फुल्ली या पार्शली वो पूरा करना चाहते हैं। तो इनके डेट जो हैं ऑलरेडी जो उसको वो रिपे करके फ्री होना चाहते हैं। और दूसरा उद्देश्य है कि इनका कॉर्पोरेट पर्पस, जैसे कि एक्सपांशन प्रोग्राम, कंपनी अपने आप में जोरदार एक्सपांशन प्रोग्राम में लाना चाहते हैं अपने आप को और एक प्रगतिशील कदम उठाना चाहते हैं आईपीओ के जरिए। तो चलिए थोड़ा आईपीओ का पॉजिटिव पॉइंट तो हमने देख लिया इस कंपनी का, और कब क्या शुरू हो रहा है इसको भी देख लिया जाए। SHYAM METSLICS का आईपीओ ओपन हो रहा है दोस्तों 14 जून 2021 के दिन और इसका क्लोजिंग डेट होगा 16 जून 2021। तो ये बात हो गया। इसी के साथ साथ इसका अलॉटमेंट डेट जो होगा वो 21 जून के दिन रहेगा दोस्तों। और बाकी जो क्रेडिट होंगे अकाउंट डीमेट अकाउंट में वो होगा 23 जून के दिन।
और इसका आईपीओ का लिस्टिंग डेट होगा ट्वेंटी फोर्थ जून। ये सब आपके नॉलेज के लिए बता रहा हूँ दोस्तों, जिससे कि आप आईपीओ में प्लान कर सकें अच्छे से। इसी के साथ साथ श्याम मेटेलिक का जो मार्केट आईपीओ का मार्केट लॉट साइज होगा वो 45 शेयर्स का होगा, 45 शेयर्स का ही होगा, जिसमें इनके लॉट साइज की बात कर रहा हूँ दोस्तों। तो उस हिसाब से इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स का जो लॉट है वो 14 लॉट्स तक वो अप्लाई कर सकते हैं। ये सब बातें इसमें बताया गया है। इसी के साथ साथ इन कंपनियों का खास बात ये भी है दोस्तों कि जैसे मैंने आपको बताया 45 का लॉट है, मिनिमम ऑर्डर जो क्वांटिटी होगा वो भी 45 शेयर्स का ही है और इसका लिस्टिंग होगा दोस्तों बीएसई और एनएसई दोनों में, ये भी एक प्लस पॉइंट है। और इसका फेस वैल्यू होगा दोस्तों टेन रुपीज़ पर इक्विटी शेयर्स। तो बस यही सारी खूबियां हैं। और कुल मिला के जो आईपीओ का प्राइस है वो 303 से लेके 306 का प्राइस पर इक्विटी शेयर्स का ये लेवल होगा। तो सब ये सब खूबियां हैं दोस्तों खास करके। और इशू जो साइज़ हो रहा है वो 909 करोड़ का होगा दोस्तों। तो कुल मिला के दोस्तों ये मैं देख रहा हूँ कि इस आईपीओ में हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, कम से कम एक लॉट के लिए हमें अप्लाई ज़रूर करना चाहिए, जहाँ तक मैं इस कंपनी की खूबी और प्लस पॉइंट देखकर कह रहा हूँ। तो मेरा एक ही एडवाइस है दोस्तों कि आप एक लॉट के लिए आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। जब ये 14 जून से 16 जून के बीच में होगा आप वहाँ अप्लाई कर सकते हैं। और एडवाइजेबल भी है दोस्तों, इसके लिए मैंने ये इस आईपीओ के बारे में मैंने सोचा कि चलिए आपके लिए एक नॉलेज की बात हो जाए और आप एक छोटा सा इन्वेस्टमेंट प्लान भी कर सकते हैं, शॉर्ट सम से, शॉर्ट टर्म से लेके लॉन्ग टर्म के हिसाब से भी। बस यही बताना था दोस्तों आपके नॉलेज के लिए। आ, मैं मानता हूँ इस बात को आपने सरल रूप में समझ लिया होगा। बस यही कहना था दोस्तों। और इसी के साथ चलते चलते यही कहूँगा दोस्तों कि हमारा जो लाइफ मेंबरशिप है उसका लास्ट डेट मतलब जहाँ तक है विद डिस्काउंट वाली बात जो लागू है वो 30 जून तक ही सीमित है। और इसी के साथ साथ हमारा जो मल्टीबैगर स्टॉक है दोस्तों वो भी अच्छा शाइनिंग हो रहा है, दिनों दिन जोरदार प्रगति कर रहा है, दिन दुनी रात चौगुनी प्रगति कर रहा है हमारा खास करके मल्टीबैगर स्टॉक जो है। और उसी तरह से हम भी यही कहेंगे कि आप मल्टीबैगर स्टॉक लेने का पूरा प्लान करिए, शेयर्स तेज़ी में दौड़ रहे हैं यही कहूँगा। और इसी के साथ साथ बाकी हमारे जो दूसरे भी सर्विसेज हैं और कुछ लोग सीखना भी चाहते हैं मार्केट से संबंधित, तो उनके लिए मैं यही एडवाइस करूंगा कि वो फंडामेंटल एनालिसिस कोर्स सीख लें और टेक्निकल एनालिसिस कोर्स सीख लें। इससे सारी बातें या इससे संबंधित जो भी बातें हैं आप व्हाट्सएप में मैसेज कीजिए, सारी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। चलिए फिर मिलते हैं, फिर मिलते हैं।